हिमाचर परदेश की रासधानी शिमला से करीब 140 किलोमेटर दोर निर्मड उपमंडल मुख्याले के समीब देव धांक नामक स्थान में शिबरात्री के दिन भगतों का तांता लगता है। यहां पर मिट्टी पत्थरों की बनी प्राक्रितिक गुफा में प्रवेश निकासी के लिए रास्ते बने हैं लेकिन इस गुफा में प्रवेश बोई दर्शन के बाद बहर बही आदमी निकल सकता है जो सकारात्मक विचारों से आया हो और मन में पाप द्वेश की भाबना न हो मानेता है कि पापी यानी अधर्मी इसमें फंस जाता है इस प्राक्रितिक गुफा में भोले नात ने कैलाश जाने से पहले तपस्या की थी और इस प्राक्रितिक गुफा के अंदर बने सुरंग से होते हुए श्रीखन कैलाश मौंसते थे बताये जाता है कि शिबरात्रे के दिन सुभा से ही यहां आना शुरू हो जाते हैं कई गुर्य विचार होंगे तो ना अंदर जाता है ना अंदर जाके बाहर आता है उनको बड़ी दिक्कत कर सामना कर दो कर दो कि अधिया नाम राजीव शर्मार है यहां पर जो एक गुप्त मार्ग शिर्खिन के लाज के लिए जो एक गुप्त मार्ग शिर्खिन के लिए यहां पर आते हैं उनकी कोईन कोई अपनी मनो कामना होते हो बतूरन होती है इस्टे आजारों के लिए है उत्तों आते हैं और यह सुपदूपा की और शियस्ता ही है कि इसके जो पुवेश दौर है वो संक्रे है इसमें जो है पापात्मा जो असानी से प्रवेश नहीं कर स झाल झाल